हेलो एवरीवन, मैं muskan dhiman. आज foodies attendance की किचन में मैं बनाने जा रही हूँ bread pakora. बिल्कुल हलवाई जैसा bread pakora हम घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल, आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरे को थोड़ा सा भुनने के बाद दो से चार कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को भी हम इसमें अच्छे से पका लेंगे ताकि इसकी खुशबू अच्छे से आए। अब मैं ले रही हूँ छः से सात बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च के भी थोड़ा सा पक जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। ये सब मसाले डालकर हमें इन मसालों को अच्छे से पका लेना है। मसाला अच्छे से पकने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार मैश किए आलू, जिसे मैंने पहले से ही बॉईल करके मैश कर लिया है। अब आलू को इसमें अच्छे से मिला लेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। आलू का मसाला तैयार होने के बाद मैं इस पर थोड़ा सा डाल रही हूँ हरा धनिया। ब्रेड की कोटिंग करने के लिए मैंने यहाँ दो बाउल बेसन लिया है, जिसको यूज़ करने के लिए मैं इसको छान रही हूँ। बेसन को अच्छे से छानने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर और साथ में मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है, जिसको मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालकर मिक्स कर रही हूँ इसको। हमें इसका एक थिक पेस्ट तैयार करना है। आप देख सकते हैं मैंने इसका जैसा पेस्ट तैयार किया वैसा ही आप भी इसका तैयार कर लें। अब मैंने यहाँ चार ब्रेड की स्लाइस ली है, जो हमने आलू का पेस्ट तैयार किया था उसको हम इसमें अच्छे से लगा लेंगे और दूसरे ब्रेड को इसके ऊपर रख देंगे। आलू का पेस्ट लगाने के बाद हमने जो बेसन का पेस्ट तैयार किया था उसमें हम इस ब्रेड को डीप करेंगे और पूरे ब्रेड पे इसकी अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। मैंने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें हम इस ब्रेड को फुल फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इसको पलटकर दूसरी तरफ से फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से थोड़ा फ्राई होने के बाद मैंने इसको निकाल लिया इसमें से। मैंने दोनों ब्रेड को ऐसे ही फ्राई कर लिया है। ब्रेड के फ्राई होने के बाद इसको बीच में से ट्रायंगल शेप में काट लेंगे दोनों को, और जो हमने बेसन का पेस्ट तैयार किया था उसको हम इस पे लगाएंगे इस तरफ से और इसको दोबारा फ्राई कर लेंगे। और इतने ये फ्राई हो रहे हैं, आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। अब आप देख सकते हैं इनमें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, तो इनको निकाल लेते हैं। अब कितने अच्छे हमारे ब्रेड पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। मैं आपको इसको काट कर भी दिखा देती हूँ कि इसकी फीलिंग कितनी अच्छे से हुई है अंदर से। आप भी इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और इसी के साथ मैं मिलती हूँ आपको एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.